नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे गुर्जर प्रतिहारों के बारे में, जिसमें सबसे पहले जो गुर्जर प्रतिहार है वो क्या है? प्रतिहारों की एक शाखा का नाम है गुर्जर प्रतिहार। और ये गुर्जर क्षेत्र आता है वो है जालोर वाला क्षेत्र है, उसे वो इस क्षेत्र के अंतर्गत आता है, गुर्जर क्षेत्र के अंतर्गत। इनकी उत्पत्ति, प्रतिहारों की उत्पत्ति के संबंध में जो वशिष्ठ, गुरु वशिष्ठ हैं, उनके अग्निकुंड का सिद्धांत है, वो इस पे बताया गया है कि इनकी उत्पत्ति किससे हुई है। जो वशिष्ठ, गुरु वशिष्ठ हैं, उन्होंने जो यज्ञ किया था उसकी जो अग्निकुंड है उसे चालुक्य, चौहान, परमार और राजपूत राजाओं की क्या होती है, उत्पत्ति होती है। तो ये गुर्जर प्रतिहारों की उत्पत्ति का सिद्धांत है, वो वशिष्ठ के अग्निकुंड से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। गुर्जर प्रतिहार है वो प्रतिहारों की क्या है, एक शाखा है। और गुरु क्षेत्र में कौन सा क्षेत्र आता है, जालोर वाला जो क्षेत्र है वो आता है। सबसे पहले जो गुर्जर प्रतिहार जो शाखा बनी उसकी प्रारंभिक राज, राजधानी थी भीनमाल। भीनमाल पड़ती है जालोर में, और भीनमाल, भीनमाल में जो राजधानी बनाई थी उसमें आया था चीनी यात्री युआन च्यांग, जिसे हम हेनसांग कहते हैं, वो आए थे भीनमाल में और उन्होंने पोलोमोली कहा था जालोर को। तो जालोर को पोली पोलोमोली कहने वाले कौन थे? चीनी यात्री हेनसांग थे। यहाँ पे मोहनोत नैन्सी के भी विचार आते हैं कि मोहनोत नैन्सी ने ये कहा था कि गुर्जर प्रतिहारों की शाखा कितनी है टोटल 28, जिसमें राजस्थान में है दो शाखाएं, एक तो मंडार मंडोर है और एक है भीनमाल। भीनमाल जो क्या थी, प्रारंभिक राजधानी थी गुर्जर प्रतिहारों की। तो राजस्थान में दो शाखाएं टोटल हैं 28, राजस्थान में दो हैं मंडोर और भीनमाल। अब आते हैं संस्थापक पे। गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक हैं हरिचंद्र, और इनके वास्तविक संस्थापक अगर ऐसे आ जाता है कि गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक कौन है, तब तो आपको करना है हरिचंद्र। अगर पूछा जाता है कि वास्तविक संस्थापक कौन है, तो वास्तविक संस्थापक हैं नागभट्ट प्रथम। नागभट्ट प्रथम को उपाधि जो मिली है वो नारायण की उपाधि मिली है। क्वेश्चन पूछा हुआ है कि नारायण की उपाधि किसको मिली हुई है, तो नागभट्ट प्रथम को उपाधि मिली हुई है नारायण की। ये नागभट्ट प्रथम की उपाधि थी नारायण। नागभट्ट प्रथम को मलेच्छों का नाशक भी माना जाता है। तो ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है कि मलेच्छों का नाशक कौन है, तो नागभट्ट प्रथम है, जिन्होंने गुर्जर प्रतिहार के वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं और इन्होंने मलेच्छों का नाश किया था। इन्होंने क्या काम किया, नागभट्ट प्रथम ने पहले राजधानी क्या थी, भीनमाल थी, भीनमाल से मंडोर, मंडोर से ये मेड़ता ले गए। नेक्स्ट आता है वत्सराज। नागभट्ट प्रथम के बारे में आपको उपाधि याद रखनी है, नारायण की इनको उपाधि मिली है, इन्होंने मलेच्छों का नाश किया था और नागभट्ट प्रथम ने राजधानी मंडोर से मेड़ता लेके गए थे। नेक्स्ट आता है वत्सराज। वत्सराज यानी वत्सराज का टाइम पीरियड था उस टाइम त्रिकोणीय संघर्ष है वो प्रारंभ हो गया था। तो राष्ट्रकूटों का जो त्रिकोणीय संघर्ष है उसमें भाग ले लिया था वत्सराज ने। और यहाँ पे जो गुर्जर प्रतिहार की शाखा में पूछा जाता है कि कौन सा राजा था जिसमें त्रिकोणीय संघर्ष शुरू हुआ था, तो वत्सराज के टाइम में त्रिकोणीय संघर्ष शुरू की शुरुआत हो गई थी। इनके टाइम में प्रारंभ हुआ था वत्सराज के टाइम में त्रिकोणीय संघर्ष। पाल शासक, पाल शासक धर्मपाल को इन्होंने पराजित किया था वत्सराज ने, लेकिन राष्ट्रकूट शासक था ध्रुव, ध्रुव ने इसको पराजित कर दिया था वत्सराज को। पाल शासक में युद्ध हुआ था धर्मपाल के साथ में, तो धर्मपाल और वत्सराज के जो युद्ध युद्ध होता है पाल शासकों के मध्य, धर्मपाल है पाल शासकों का और वत्सराज क्या है गुर्जर प्रतिहार को, तो इनके मध्य युद्ध होता है तो धर्मपाल हार जाता है और वत्सराज जीतता है। दूसरा राष्ट्रकूट शासक के साथ में भी वत्सराज का युद्ध होता है, लेकिन वत्सराज इसमें हार जाता है और ध्रुव है वो जीत जाता है। फिर आते हैं नागभट्ट द्वितीय। नागभट्ट प्रथम को किसकी उपाधि मिली है? नारायण की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो तीन बार पूछा हुआ आपको याद रखना है। नागभट्ट द्वितीय जिन्होंने क्या की, अपनी राजधानी चेंज की, कन्नौज को राजधानी बनाया और त्रिकोणीय संघर्ष में भाग इन्होंने भी लिया था। फिर आते हैं मिहिर भोज प्रथम, अठारह सौ नहीं सॉरी आठ सौ छत्तीस से लेके आठ सौ पिचासी। इनको मिहिर भोज प्रथम को उपाधि मिली है आदिवराह की और प्रभास की। आदिवराह और प्रभास हैं उपाधियां मिहिर भोज प्रथम की। इन्होंने चांदी के धर्म सिक्के चलाए थे मिहिर भोज प्रथम ने। इंपॉर्टेंट बात मिहिर भोज की यह है कि मिहिर भोज को संपूर्ण पृथ्वी को जीतने वाला बताया गया है। तो गुर्जर प्रतिहार का शासक है मिहिर भोज प्रथम, जिसे संपूर्ण पृथ्वी को जीतने वाला बताया गया है। इनकी उपाधि के बारे में क्वेश्चन आते हैं और इनको क्या मैं जो इन्होंने कौन सी राजधानी अपनी कहाँ लेके गए थे, तो मिहिर भोज ने राजधानी चेंज नहीं की, इनको उपाधि मिली है आदिवराह की और प्रभास की उपाधि मिली हुई है। मिहिर भोज को संपूर्ण पृथ्वी को जीतने वाला बताया गया है और मिहिर भोज ने सिक्के चलाए थे चांदी के धर्म। विवरण यहाँ पे मिहिर भोज के बारे में अल्हण व अरबी यात्री सुलेमान से ये हमें प्राप्त होता है कि इनको क्या मिला है, संपूर्ण पृथ्वी को जीतने वाला बताया गया है। अल्हण व अरबी यात्री सुलेमान, ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। ये वैष्णव मत के अनुयायी थे मिहिर भोज प्रथम। अब आते हैं महेंद्रपाल प्रथम। महेंद्रपाल की उपाधियां परम भट्टारकर, परमेश्वर, महाराज महाराजाधिराज, रघुकुल, चूड़ामणि, निर्भयराज और महेंद्र युद्ध। ये सभी किसकी हैं? उपाधियां हैं महेंद्रपाल प्रथम की। इनके समय में दरबारी कवि थे राजशेखर। राजशेखर की जो पुस्तकें हैं उनमें से क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से कौन सी काव्य मीमांसा के रचयिता कौन है, तो काव्य मीमांसा के हैं राजशेखर।
महेंद्र पाल के ये क्या थे? दरबारी कवि थे राजशेखर। इनके बारे में सभी बातें याद रखनी है कि राजशेखर किसके दरबारी कवि के कवि थे? महेंद्र पाल प्रथम के थे। महेंद्र पाल की उपाधियां भी याद रखनी है, परम भट्टारक, परमेश्वर, महाराजाधिराज, रघु रघुकुल चूड़ामणि, निर्भयराज और महेंद्र युद्ध। यहाँ पे राजशेखर की रचयिता है, रचित पुस्तकें हैं कपूर मंजरी। ये कपूर मंजरी के बारे में पूछा जाता है, कपूर मंजरी लिखी हुई है राजशेखर की। काव्य मीमांसा, विद्याशाला, भंजिका, भुवन भुवन कोश और हरिविलास। हरिविलास क्या है? जैन ग्रंथ है, ये भी राजशेखर के द्वारा रचित है। फिर आते हैं महिपाल, 912 से लेकर 943 तक। इन्होंने बगदाद निवासी अल मसूदी, इनके टाइम में क्या आया था? भारत आया था। तो पूछा जाता है कि जब बगदाद निवासी अल मसूदी भारत आया था तो गुर्जर प्रतिहार शासकों में किसका शासन था? तो महिपाल का शासन था। इनको उपाधियां मिली हैं रघुकुल की मुकुटमणि, रघुकुल मुकुटमणि, विनायक पाल, आर्यवर्त का महाराजा धीराज। और ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कि आर्यवर्त का महाराजा धीराज महिपाल को किसने कहा है, ये उपाधि किसने दी है? तो इनके जो राज कवि थे राजशेखर, उन्होंने इनको दी है। हेरमपाल, हेरमपाल भी महिपाल की क्या है? उपाधियां हैं। रघुकुल मुकुटमणि, विनायक पाल, आर्यवर्त का महाराजाधिराज और हेरमपाल, ये सभी किसकी हैं? महिपाल की उपाधियां हैं। राजकवि वही राजशेखर है। गुर्जर साम्राज्य का विघटन इसके बाद में शुरुआत हो गई थी। फिर आते हैं राज्य राज्यपाल। राज्यपाल पर 1018 में मोहम्मद गजनवी ने आक्रमण किया और इसी के बाद में जो त्रिलोचन पाल बैठे थे उस पर भी किसने आक्रमण किया? मोहम्मद गजनवी ने। और यहाँ पे गुर्जर प्रतिहार शासकों का अंत हो गया। गुर्जर प्रतिहारों ने विदेशी आक्रमण के समय द्वारपाल की भूमिका निभाई थी। इंपॉर्टेंट बात है ये, द्वारपाल की भूमिका निभाई थी गुर्जर प्रतिहारों ने। ग्वालियर प्रशस्ति में इनके बारे में नागभट्ट प्रथम को नारायण कहा गया है। तो ये प्रमाण है कि नागभट्ट प्रथम की उपाधि नारायण है और ये लिखा हुआ है ग्वालियर प्रशस्ति में। प्रतिहार कालीन जो विभूतियां रही हैं, पहला राजशेखर जिसने काफ़ी रचनाएं लिखी हैं, इनके बारे में पूछा जाता है। कवि पंपा हैं, जैन आचार्य जिनसेन, ये इतने लोग थे इनके राज दरबार में। राजशेखर, कवि पंपा, जैन आचार्य जिनसेन। प्रतिहार उपासक किस किस के थे? ये विष्णु, विष्णु धर्म के, शिव के और शक्ति के। विष्णु के, शिव के और शक्ति के क्या थे? ये उपासक थे, तीनों के उपासक थे। प्रतिहारों की उपाधियां जो उपलब्धियां हैं वो देखें तो राज राजस्थान, गुजरात, कन्नौज, मालव, खजुराहो में इन्होंने क्या किया? विष्णु, शिव और शक्ति के मंदिरों को बनवाया था और ओसियां के कुछ मंदिरों का निर्माण भी गुर्जर प्रतिहारों ने ही करवाया था। ये प्रतिहारों की उपलब्धियां, प्रतिहार उपासक थे विष्णु, शिव और शक्ति के। प्रतिहार कालीन विभूतियां थी राजशेखर, कवि पंपा और जैन आचार्य जिनसेन। ये थे कुछ आपके गुर्जर प्रतिहारों के बारे में। आगे पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वंशज के बारे में। Okay, thank you for watching my video.